Hello everyone, welcome back to my channel, welcome back to another vlog. So again today is Saturday and जैसे ही weekend हो जाती है मैं निकल जाती हूँ दिल्ली घूमने के लिए, क्योंकि दिल्ली में ऐसे बहुत सारी जगह है मैंने एक्सप्लोर नहीं की। अभी तक ऐसा कुछ सोचा नहीं कि कौन सी प्लेस घूमने के लिए जाना है। सो पहले जाके लंच करूँगी बाहर, उसके बाद उस जगह से जो आसपास की एरियाज हो गए जहाँ मैं अभी तक गई नहीं हूँ उस जगह पे जाऊँगी, घूम लूँगी थोड़ा सा, अगर कुछ अच्छा लगा तो शॉपिंग करके लेके आऊँगी। सो, पहले मैं गई थी लंच करने के लिए kakedahotel, जो कि सीपी में है एंड बहुत ही पुरानी होटल है। एंड आप देख सकते हो बाहर कितनी ज़्यादा भीड़ है, मतलब ये सब लोग ना वेटिंग लिस्ट पे खड़े थे। आपको वहाँ पे मिनिमम थर्टी मिनट्स का मिनिमम थर्टी मिनट्स का वेटिंग तो रहता ही है, अगर बहुत ज़्यादा भीड़ हुई तो उससे भी ज़्यादा जा सकता है। एंड ये जगह जाने से पहले मैंने गूगल में इसका रिव्यू रेटिंग देखा था, अच्छा था। एंड यहाँ पे जाके ही पता चल गया क्योंकि इतना भीड़ था। एंड उसमें ना क्लियरली लिखा था उस रेस्टोरेंट में कि इनका कोई भी और फ्रेंचाइज नहीं है, मतलब दूसरा कोई उनका ब्रांच है ही नहीं आउटसाइड में। अगर इसका कहीं पे ब्रांच आपको दिल्ली में, नोएडा में, एनसीआर में कहीं पे दिख जाता है तो वो फेक है, वो इनका नहीं है। फाइनली काफ़ी देर वेट करने के बाद सिटिंग्स मिल गई थी एंड मेनू में सारी चीज़ें ऑलमोस्ट अफोर्डेबल ही थे। एंड मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि जैसे आप पहुंचते हो आपका ऑर्डर ले लेते हैं एंड विद इन फाइव मिनट्स के अंदर आपके टेबल पे खाना होता है। बहुत ही फास्ट सर्विस है इनकी। सो, मैंने ऑर्डर किया था मटन पुलाव, साग चिकन एंड उसके साथ था नान। ये जो प्याज का जो लच्छा वाला प्याज उसके साथ मसाला डाल के देता है वो सबसे टेस्टी था। एंड खाना मुझे बहुत ही अच्छा लगा। जो साग चिकन था ये मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर की थी तो मुझे काफ़ी अच्छा भी लगा था। एंड पुलाव के साथ जो सालन आया था ना वो सबसे ज़्यादा टेस्टी था। सो ओवरऑल जितना हाइप था ना वो the hype में बोलूँगी। लंच करने के बाद मैं गई थी chandichowk एंड आप देख सकते हो कि वन पॉइंट फोर किलोमीटर के लिए मैप में दिखा रहा था सत्रह मिनट और इतना ज़्यादा भीड़ था कि मतलब क्या ही बोलूँ मैं, मतलब दिल्ली में लोग कैसे रहते हैं यार, मतलब इतने छोटे छोटे डिस्टेंस के लिए आधा घंटा एक, एक घंटा वेट करना पड़ रहा है। chandichowk एक कॉम्पैक्ट प्लेस है जहाँ पे आपको हर चीज़ की मार्केट दिखने को मिलेगी। सो मैं ज़्यादातर गई थी कपड़ों की मार्केट में। सो मैं जाके वहाँ पे साड़ियाँ वाड़ियाँ देख रही थी। मुझे वैसे लेना कुछ नहीं था बट मैं ट्राई कर रही थी कि उसका रेंज जानने के लिए कि वो कितने क्या में आता है। सो मुझे काफ़ी चीज़ें अच्छा भी लगा बट मैंने कुछ भी नहीं लिया। I think मैं नेक्स्ट टाइम लूँगी कि घर पे कुछ ऐसा शादी का फंक्शन आ रहा है। सो I think अगर मुझे लेना होगा तो मैं chandichowk जाके वहीं से ले लूँगी और वो अच्छा खासा डिस्काउंट में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट मैं गई थी लाइट्स एंड कैमरा वाली मार्केट में। वहाँ पे जाते ही ना मतलब मेरा कैमरा तो फोकस ही नहीं कर पा रहा था, इतना ज़्यादा लाइट था और मेरे आँख में तो दर्द भी हो रहा था क्योंकि हर तरफ हर दुकान में आपको हर गली में सब जगह पे आपको देखने को मिलेगा लाइट्स ही लाइट्स। तो मतलब वो काफ़ी अच्छा एरिया था एंड काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में भी आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन की लाइट्स भी मिल जाएगी। सो I think कि मैं सोच रही हूँ कि नेक्स्ट टाइम जब मैं जाऊँगी ना तो लिस्ट बना के लेके जाऊँगी मैं chandichowk से क्या क्या चाहिए, नहीं तो वैसे मैं घूम जाऊँगी पूरा लेकिन मुझे कुछ समझ में ही नहीं आएगा। अगर कोई लड़का मेरा वीडियो देख रहा है यार, आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छा कलेक्शन है chandichowk में, आप भी जा सकते हो और मनपसंद का शॉपिंग भी कर सकते हैं ना, आपको भी अच्छा खासा मिल जाएगा डिस्काउंट। Then chandichowk में गुरुद्वारा शीशगंज साहिब भी है, वो बहुत ही बड़ा है। एंड मुझे पता नहीं कि गुरुद्वारा के आसपास के जगहों में ना मुझे बहुत शांति महसूस होती है एंड उसका जो आर्किटेक्चर होता है ना इतना वाइट कलर का जो होता है, मुझे मतलब बड़ा पीसफुल लगता है।
उस दिन मैं नहीं गई थी अंदर क्योंकि टाइम थोड़ा कम था एंड मुझे रिटर्न करके भी आना था, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब मैं जाऊंगी chandichowk ना मैं पक्का जाऊंगी। एंड ये ना मैं कोशिश कर रही थी ना मेरे फ़ोन की ब्राइटनेस को कम करके पूरा chandichowk का व्यू लेने के लिए। सो वो गुरुद्वारा वाला तो अच्छे से आ गया, लेकिन ये सारा ना शहर पूरा काला काला हो गया था, तो मैंने फिर से ब्राइटनेस बढ़ा दी। तो ये था ना पूरा एक चौक है जो गुरुद्वारा के आसपास में है एंड उस जगह पे काफ़ी भीड़ लगी रहती है। लास्ट टाइम जब मैं chandichowk गई थी ना उस दिन 26 जनवरी था, तो ऑलमोस्ट सारे दुकान बंद था एंड पूरा खाली खाली था। लेकिन इस टाइम ना मुझे chandichowk काफ़ी हैपनिंग लगा। मैंने ना काफ़ी सारे चप्पल की दुकान देखे ना जहाँ पे बहुत ही सस्ते में इतनी सुंदर सुंदर चप्पल मिल रहे थे, बट पता नहीं ये कितना दिन लास्टिंग करेगा, लेकिन 250 में आपको 2 पेयर्स मिल जाएगा, मतलब काफ़ी सस्ता है। सो मुझे ज़रूरत था तो सिर्फ मैंने एक ही पेयर लिया हाफ ऑफ द प्राइस में। And this is the one like the black and yellow, ये वाला जो चप्पल है इसी को मैंने खरीदा। एंड मैं हील्स पहन के गई थी ना, मेरे पैर बहुत ज़्यादा दुख रहे थे, सो मैंने वहीं पे ही ये फ्लैट पहन के आ गई थी। नेक्स्ट ना मैं अपनी फ्रेंड की रिकमेंडेशन पे गई थी kutty's में, जो कि दिल्ली में बहुत ही पुरानी एक southindian food स्टॉल है। एज यू कैन सी उनका ऊपर बैनर में भी लिखा है सिंस 1987 एंड क्या भीड़ था वहाँ पे यार, मतलब मुझे लगा कि मतलब एक तो मैंने कुछ मिस कर दिया दिल्ली में। तो पहले मैंने ऑर्डर किया था एक इडली और वड़ा का प्लेट, उसमें आया था एक ही इडली एक ही वड़ा और उसका साइज़ काफ़ी बड़ा था। देन मैंने ऑर्डर किया था एक मसाला डोसा, तो दोनों का टेस्ट काफ़ी ओके ओके था क्योंकि इससे अच्छा southindian food मैं नोएडा में खा चुकी हूँ, so it's not worth the hype.